मिडल फिंगर अगर आप देखेंगे ना तो ऑलमोस्ट स्ट्रेट है। स्ट्रेट मिडल फिंगर क्या बताता है आपको? स्ट्रेट मिडल फिंगर बताएगा आप कितना अच्छा प्लानिंग कर सकते हैं, आप कितना अच्छा स्ट्रैटेजी बना सकते हैं, ठीक है। तो स्ट्रेट मिडल फिंगर बता रहा है कि एनर्जी अच्छा है, इनका प्लानिंग एंड स्ट्रैटेजी अच्छा है, ठीक है। तो ये चीज़ें इनके मिडल फिंगर की क्वालिटी के हिसाब से अच्छी है, जो ये अच्छी बात है। और इसके बाद अगर हम लोग देखेंगे ना तो ये आता है हमारा सन वाला फिंगर। तो सन वाले फिंगर में अगर आप देखेंगे ये वाला जो लेंथ है ना ऑलमोस्ट इक्वल है। जब भी first finger and ring finger का लेंथ इक्वल होता है ना, ऐसा पर्सन इनर सेल्फ और आउटर वर्ल्ड को अच्छे से जान पाता है। और इस इस दोनों चीज़ों को जानने में जो लाइफ होता है वो थोड़ा बैलेंस होता है। ऐसा पर्सन आप देखेंगे कि दुनिया में जो चल रहा है सुख सुविधाएँ भी ले लेगा और अपने आप को भी जान पाएगा, एक स्पिरिचुअल वे में भी अपने आप को जान पाएगा। तो ये एक अच्छा साइन है। इसके अलावा ये रिंग फिंगर और क्या-क्या करता है, अगर रिंग फिंगर स्ट्रेट है तो आप ना, एक तो ये है कि आप नेचर से कनेक्टेड रहोगे, नेचर से कनेक्टेड पर्सन रहोगे। दूसरा क्या हो सकता है, दूसरा ये है कि आपका आपके जो फादरली फिगर्स है ना उनसे भी एक तरह का वैल्यू मिलता है और आप ऑथोरिटेटिव अथॉरिटी जो पब्लिक होती है ना, जैसे कि कोई बड़ा हो गया, गवर्नमेंट में हो गया, ये सब चीज़ों में आपको आपका करियर भी अच्छा जा सकता है उसमें, या आपको उनसे हेल्प भी मिल सकता है, ठीक है। तो ये स्ट्रेट फिंगर काफ़ी अच्छा होता है और ये लेंथ भी इनका अच्छा है because ये लॉन्ग फिंगर है तो ये अच्छे रिजल्ट दे देगा। पर इनके लाइफ में थोड़े से कन्फ्यूजन्स आप बोल सकते हैं या फिर स्ट्रेस इन्वायरमेंट ज़्यादा है, वो क्यों है मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो हम लोग ने अभी कवर किया है और रिंग फिंगर को, अभी देखते हैं आगे। तो ये है हमारा लिटिल फिंगर। तो लिटिल फिंगर आप देखेंगे ना, अगर इन्होंने ये अगर इन्होंने यहाँ पे भी लाया ना तो ये इसके ऊपर नहीं जाएगा, ठीक है। तो ये इसका क्या मतलब होता है, जब भी ये मॉडरेट लेवल ऑफ हाइट होता है तो ये जो कम्युनिकेशन जो होता है, ठीक है, कम्युनिकेशन हो गया, और इसके बाद बिजनेस हो गया और टेक्निकल पार्ट हो गया। तो ये सब चीज़ों को ना ये थोड़े से बैलेंस रख पाएंगे और थोड़ा मॉडरेट लेवल पे होगा, एकदम हाई लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग नहीं होगा, बट ये स्ट्रेट फिंगर है तो ये क्वालिटी इनकी अच्छी जाएगी, तो ये पॉजिटिव डायरेक्शन में इसको यूज़ कर पाएंगे। तो ये हमने देखा है फिंगर्स के।